बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है NTS के लिए या फिर बाकी जो हमारे competitive exams हैं उनके लिए organic Chemistry के कुछ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो एमसी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है हमारे पास, ये सिंपली डेफिनेशंस नहीं है। तो आपने सिर्फ सिर्फ डेफिनेशंस पे फोकस नहीं करना, बल्कि उन डेफिनेशंस की इम्प्लीमेंटेशंस पे फोकस करना है। आपको सिंपली वो डेफिनेशन नहीं दे देंगे, बहुत बहुत कम चांसेस हैं, ऑलमोस्ट वन परसेंट चांसेस हैं आपको वो सिंपल डेफिनेशन दे दें कि ये डेफिनेशन करेक्ट स्टेटमेंट क्या है। ठीक है, वो आप उसमें से किसी एक को आप चूज़ करें। तो ऐसा बहुत कम होता है। मोस्टली ऐसा होता है कि आपको वो एक स्टेटमेंट होती है, ठीक है, वो एक लॉ होता है, उसके बेस पे आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है कि that according to this law क्या ये कौन सा, इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, या फिर according to the a particular law या फिर according to a particular concept कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ठीक है, तो आपको यूँ दे दिए जाते हैं। फिर इसके साथ साथ आपको आपके कॉन्सेप्ट्स इतने ज़्यादा क्लियर तो ज़रूर होने चाहिए कि आप जो है वो करेक्ट और नियरली करेक्ट स्टेटमेंट के भी डिफ्रेंशिएट करें। मोस्टली ऐसा होता है कि MCQs ऐसे बनाए जाते हैं कि एक दो स्टेटमेंट्स जो होती हैं वो कम्प्लीटली इनकरेक्ट होती हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। एंड समटाइम्स एक स्टेटमेंट या फिर एक से ज़्यादा भी समटाइम्स हो सकती हैं, लेकिन एक स्टेटमेंट तो लाजमी ऐसी होती है जो कि करेक्ट के बहुत करीब होती है और एक स्टेटमेंट होती है जो कि एग्जैक्टली करेक्ट होती है। तो आपके अंदर इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि आप इन दोनों के बीच डिफ्रेंशिएट कर सकें कि कौन सी स्टेटमेंट एग्जैक्टली करेक्ट है और कौन सी नियरली करेक्ट है। ठीक है, उसके बाद आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं आपको उनको एम्फेसाइज करना आना चाहिए, आप उनको आपको उनको मैनिपुलेट करना आना चाहिए। सिर्फ सिर्फ आपने डेफिनेशंस के रटे ना लगाए हों तभी आप Competitive Exams में क्लियर कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोग इन क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है that which of the following is not a characteristic of the organic compounds, कि और कौन से ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो नीचे दिए गए कैरेक्टरिस्टिक्स में से जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के कैरेक्टरिस्टिक्स बिल्कुल भी नहीं हैं। ठीक है, बिल्कुल भी नहीं है, तो इस पर ध्यान देना है हमने। सबसे पहले ये कि they usually have low melting points, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की कैरेक्टरिस्टिक है कि उनका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, जबकि जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनका ही कैरेक्टरिस्टिक होता है, या फिर आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उनका ही कैरेक्टरिस्टिक होता है, उनके हाई मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं। तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है बिल्कुल। फिर they usually have they usually are only slightly soluble और इनसॉल्युबल इन वाटर, तो ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की ही कैरेक्टरिस्टिक है कि वो uh, चूँकि उनके कोवलेंट बॉन्ड्स होते हैं तो वो वाटर के अंदर या तो बहुत कम सॉल्युबल होते हैं या फिर सॉल्युबल होते ही नहीं हैं। ठीक है, फिर ऑप्शन सी हमारे पास आ जाता है if water soluble they seldom conduct an electric current. तो जाहिर सी बात है जब वो वाटर सॉल्युबल होंगे तो इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सेल्डम कभी कभार।
Then, uh, और ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। Then we have the option D, that is bonds which bind the atoms together are nearly always ionic, कि ऐसे बॉन्ड जो कि एटम्स को एक दूसरे के साथ बाइंड करते हैं वो आयनिक नेचर के होते हैं, ऐसा नहीं है। uh, हमारे पास ये वाले बॉन्ड जो हैं वो कोवलेंट नेचर के ही होते हैं, मोस्टली कोवलेंट नेचर के होते हैं, इनके अंदर बहुत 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 कम कैरेक्टरिस्टिक आयनिक नेचर का होता है। तो ये वाली स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, ठीक है। तो हम लोग इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन डी को सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, द सेकंड हमारे पास जो क्वेश्चन आ जाता है that is the elements least likely to be found in organic compound is oxygen, sulphur, nitrogen या सिलिकॉन। तो Organic Chemistry में हमारे पास एक फर्दर ब्रांच है that is the heterocyclic compound, जिनमें कुछ हेट्रो एटम्स कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा भी कुछ एटम्स जो हैं वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में हमें देखने को मिलते हैं, और उनमें से जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं वो ऑक्सीजन, सल्फर और नाइट्रोजन है, ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो इनने यहाँ पे क्वेश्चन कहा है दैट इज़ लीस्ट लाइकली, जो कि बहुत बहुत कम पाया जाता है इन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, वो है सिलिकॉन। सिलिकॉन मोस्टली जो है वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में पाया जाता है। फिर उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, one of the major sources of organic compounds is, organic compounds की मेजर सोर्स कौन सी है? तो हम ऑप्शंस देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास है नेचुरल गैस, ठीक है। नेचुरल गैस में हमारे पास uh, सच में बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स देखने को मिलते हैं। वो सिंपल चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हो सकते हैं, साइक्लिक भी हो सकते हैं, फिर डबली बॉन्डेड भी हो सकते हैं, समटाइम्स ट्रिपली बॉन्डेड भी होते हैं, लेकिन हमें मोस्टली जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इसमें से देखने को मिलते हैं। एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर जो हमारे इर्द गिर्द हवा है उसमें हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड भी है, ऑक्सीजन भी है, आर्गॉन भी है, नियॉन भी है, जो कि ज़्यादातर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स नहीं हैं, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। इसी तरह सी वाटर के अंदर हमारे पास सबसे पहले हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आती है सी वाटर के हवाले से वो ये है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्ट की अमाउंट पाई जाती है, और सॉल्ट क्या है, NaCl, और NaCl is not an organic compound, is an inorganic compound। तो हमारे पास क्या है, यहीं से आप आइडिया लगा लें कि यहाँ पर जो है वो इसी तरह सी वाटर क्या है, वाटर है, एच टू ओ है, तो एच टू ओ में कार्बन तो है ही नहीं, तो ये ऑर्गेनिक कंपाउंड नहीं है। फिर इस तरह फर्मेंटेशन के प्रोसेस के ज़रिए से हमारे पास अल्कोहल्स भी हमारे पास आ जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब ये क्या है, फर्मेंटेशन और नेचुरल गैस। अब ये देखिए फर्मेंटेशन में क्या है, एक नियरली करेक्ट आंसर है ये, ठीक है, करेक्ट आंसर के बहुत करीब करीब है, क्योंकि फर्मेंटेशन से मोस्टली हमें अल्कोहल्स वगैरह मिलते हैं जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में उनको क्लासीफाई किया जाता है, ठीक है। लेकिन क्या है कि यहाँ पर नेचुरल गैस, जो कि हमारे पास क्वेश्चन था कि बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स देखने को मिलते हैं, तो वो नेचुरल गैस हमारे पास ऑप्शन आ जाता है, बिकॉज नेचुरल गैस में बहुत बहुत ज़्यादा अमाउंट आ जाती है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, जबकि फर्मेंटेशन में हमारे पास कम आते हैं, ठीक है। तो ये नियरली करेक्ट और करेक्ट के बीच को आप डिफ्रेंशिएशन आपके अंदर पता होना चाहिए। तो catenation is a property of the carbon atom which describes its ability to, तो कैटेनेशन की एबिलिटी है कार्बन एटम्स की जिनमें एक कार्बन एटम दूसरे कार्बन एटम के साथ बाइंड करता है। एक तो कार्बन एटम की एबिलिटी है ना कि वो चार बॉन्ड्स फॉर्म करता है, वो कैटिनेशन की एबिलिटी नहीं है। कैटिनेशन की एबिलिटी ये है कि कार्बन एटम एक दूसरे कार्बन एटम के साथ इजीली बॉन्ड फॉर्म कर सकता है, ठीक है, और एक लंबी चेन बना सकता है। तो इस एबिलिटी को कैटिनेशन कहा जाता है। तो हमारे पास इस केस में हमारे पास ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Okay, in stable organic compounds, stable organic compounds वो होते हैं जिनमें कार्बन के एटम सैचुरेटेड होते हैं, नॉट अनसैचुरेटेड। तो carbon atom will always form, यहाँ पर अब चूँकि सैचुरेटेड फॉर्म है हमारे पास स्टेबल फॉर्म, तो स्टेबल फॉर्म में एक कार्बन एटम जो होता है उसके अंदर एबिलिटी होती है कि वो चार बॉन्ड्स यानी अपने मैक्सिमम बॉन्ड्स फॉर्म कर सके, चार से ज़्यादा कार्बन फॉर्म ही नहीं कर सकता। तो स्टेबल वही होगा ना जिसमें वो अपनी फुल पोटेंशियल को यूज़ कर सके। तो कार्बन एटम्स जो होते हैं वो फोर बॉन्ड्स जिसमें फॉर्म कर सकें वो स्टेबल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे। Then we have the sixth question, that is the carbon carbon double bonds consist of. तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अंदर एक जो है वो सिग्मा बॉन्ड होता है और दूसरा पाई बॉन्ड होता है। तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स में हमारे पास क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा जिसमें एक सिग्मा बॉन्ड है और एक पाई बॉन्ड आ जाता है, ठीक है। Then we have the acetylene has a total of, acetylene का स्ट्रक्चर मैंने फ्रंट पे ड्रॉ किया है, that is carbon triple bond carbon. तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर कार्बन और हाइड्रोजन के बीच जो बॉन्ड फॉर्म होता है वो सिग्मा बॉन्ड है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर दो सिग्मा बॉन्ड हो जाते हैं, ठीक है, और कार्बन और कार्बन के बीच जो सबसे पहला बॉन्ड फॉर्म होता है वो भी हमेशा सिग्मा बॉन्ड होता है। तो ऑन द होल यहाँ पर हमारे पास क्या है, तीन सिग्मा बॉन्ड्स हैं, और जो कार्बन और कार्बन के बीच दो एक्स्ट्रा बॉन्ड फॉर्म हुए हैं, मतलब तीन थे ना, इनमें से एक सिग्मा बॉन्ड है और बाकी जो दो हैं वो पाई बॉन्ड्स हैं। तो ऑन द होल इस मॉलिक्यूल के अंदर, एसिटाइलिन के मॉलिक्यूल के अंदर दो सिग्मा सॉरी दो सिग्मा बॉन्ड्स हैं विद हाइड्रोजन एटम, एक सिग्मा बॉन्ड है विद कार्बन एटम। तो टोटल हमारे पास आ जाते हैं तीन सिग्मा बॉन्ड्स और दो पाई बॉन्ड्स। तो इस केस में हमारे पास जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो करेक्ट हो जाएगा। Then we have the propene, propene, हाँ, तो हमने पढ़ा था मैथ एथ प्रॉप ब्यूट, तो प्रॉप का मतलब होता है ट्रिपल कार्बन्स, ठीक है, मतलब तीन कार्बन्स, और ईन का मतलब है कि एक डबल बॉन्ड इसके अंदर एग्जिस्ट करता है। अगर जनरली आपको आता है ना प्रोपीन, ब्यूटीन एक्सेट्रा, तो इसका मतलब होता है कि एक ही डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा। लेकिन अगर वो वन टू प्रोपीन कह देता तो इसका मतलब था कि हमारे पास दो जो है वो प्रोपीन बॉन्ड्स आ जाते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट को आप बिल्कुल क्लियर रखिएगा कि अगर वो सिंपल कोई किसी मॉलिक्यूल का नाम ले रहा है, ठीक है, प्रोपीन, प्रोपाइन वगैरह, तो इसका मतलब है कि उसके अंदर सिर्फ एक single bond, double bond, triple bond वगैरह एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो इन प्रोपीन देयर आर, तो यहाँ पे भी अगेन बॉन्ड्स की बात की जा रही है, तो हमने प्रोपीन का आगे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लिया जिनमें एक कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन है, दूसरे कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वो कार्बन जो है वो एक कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, दूसरे के साथ डबल बॉन्ड फॉर्म करे, तो उसके तीन बॉन्ड्स तो पूरे हो गए, तो एक बॉन्ड उसका बच गया जो कि हाइड्रोजन के साथ अटैच होगा। Then we have the next carbon, जो कि फॉर्म कर रहा है bonds with the two bonds form कर रहा है विद कार्बन एटम और एक सॉरी दो बॉन्ड्स फॉर्म करेगा विद हाइड्रोजन एटम। यहाँ पर सी एच टू आपने लिखना था, ठीक है, इट्स जस्ट सिंपल सी एच लिख दिया, वो टू मिसिंग हो गया। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, सबसे पहले कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन एटम थे, यानी ये कि उसने तीन सिग्मा बॉन्ड्स फॉर्म किए। दूसरे कार्बन एटम के पास एक बॉन्ड था, यानी टोटल हमारे पास यहाँ तक अभी तक चार सिग्मा बॉन्ड्स हो गए, ठीक है। और एक कार्बन और कार्बन के बीच भी एक सिग्मा बॉन्ड है, तो हमारे पास टोटल यहाँ तक सी एच तक हमारे पास पांच सिग्मा बॉन्ड्स कलेक्ट हो चुके हैं। फिर कार्बन और कार्बन जो कि डबली बॉन्डेड कार्बन एटम्स है, यहाँ पर भी एक हमारे पास एक और सिग्मा बॉन्ड हो जाता है, तो छः सिग्मा बॉन्ड्स हो गए। एंड देन हाइड्रोजन्स के साथ भी दो दो सिग्मा, मतलब एक एक सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो गया और दो हाइड्रोजन थे यहाँ पर, तो हमारे पास कितने हो गए, पाँच छः सात आठ, आठ सिग्मा बॉन्ड्स हमारे पास कलेक्ट हो चुके हैं। और क्या है, सिर्फ एक पाई बॉन्ड एक्स्ट्रा है जो कि कार्बन और कार्बन के बीच फॉर्म हुआ है, तो एट हमारे पास सिग्मा बॉन्ड्स हो जाएंगे एंड सिर्फ एक जो है वो हमारे पास यहाँ पर पाई बॉन्ड हो जाएगा। तो हमारे पास जो ऑप्शन नंबर ए है इस केस में, प्रोपीन के केस में, वो हमारे पास करेक्ट हो जाएगा।